क्या हाल चल रहे हैं bitcoin और crypto market के, बात करेंगे क्या सिचुएशन है, क्या अपडेट्स हैं, क्या न्यूज़ है। और सबसे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। इस मॉर्निंग की अगर बात करें, आज 14 अगस्त और आज की डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आज इवनिंग में सीपीआई नंबर्स आने वाले हैं। अब सीपीआई डे हो उस दिन तो मार्केट में वॉलेटिलिटी पंप डंप चलता रहेगा। आज पंप डंप वाला दिन है, ठीक है। साठ हज़ार सात सौ पे bitcoin इस टाइम पे चल रहा है। Sixty thousand six hundred dollar का लो लगाया है और इकसठ हज़ार को हम कल ही रात को हिट कर लिया था, ठीक है। इकसठ हज़ार को हिट करने के बाद bitcoin का प्राइस नीचे गिरा और अभी जो है साठ के लेवल पे खुद को मेंटेन कर रखा है bitcoin ने। तो थोड़ा सा आज वेट कीजिए इवनिंग का। सीपीआई डेटा जो भी आएगा वो आपको Telegram Channel पे मिलेगा। अगर सीपीआई डेटा कम आया तो bitcoin हो सकता है आपको बासठ या पैंसठ तक के भी लेवल दिखा दे, ठीक है। तो आज कुछ भी हो सकता है, उसके लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। पहला अपडेट है एप्टोस को लेके। एप्टोस के प्राइस अभी रिसेंटली थोड़े से जंप हुए थे, लेकिन number of transactions by Aptos user reach 51.6 million, a significant increase of more than 3570%. Aptos के ट्रांजैक्शंस नंबर, जो ट्रांजैक्शंस का नंबर है वो बढ़ रहा है, ठीक है, एप्टोस यूजर्स की तरफ से from the previous day, the highest point since May 25 this year. And the Aptos network user TPS reach transaction per second भी 14,300 पे पहुंच गया। तो ये बड़ा नेटवर्क पे जिस तरह का बूस्ट बूम मिल रहा है एप्टोस को, थोड़ा एप्टोस पे नज़र रखिए। ट्रांजैक्शन बढ़ते हुए 3570% और कहाँ तक पहुंच गया नंबर 51 मिलियन तक। नेक्स्ट अपडेट है बेबी डॉज कॉइन को लेके। Tag your favourite project below that you think, think we should partner with. तो पार्टनरशिप के लिए कुछ यहाँ पे बेबी डॉज कॉइन ने ट्वीट किया, न्यू पार्टनरशिप, और यहाँ पे किसके साथ पार्टनरशिप करेगा बेबी डॉज कॉइन, किस प्रोजेक्ट के साथ हाथ मिलाएगा, ये कम्युनिटी डिसाइड करेगी, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट है ट्रॉन को लेके। ट्रॉन लेके आया मार्केट के अंदर, यानी जस्टिन सन, एक मीम कॉइन और जिसका नाम है Sun Pump, the first meme fair launch platform on Tron, pump to the sun. तो सन पंप इस मीम cryptocurrency का नाम है। एक नया मीम कॉइन ट्रॉन नेटवर्क की तरफ से मार्केट के अंदर आता हुआ इस टाइम पे दिख रहा है। और सन पंप की एक पार्टनरशिप होती है एच टी एक्स ग्लोबल से एक तरह से। We are thrilled to announce that Sun Pump meme and H T X Global have joined forces for an epic partnership.
जिस तरह एप्टोस के ट्रांजैक्शन सिस्टम पर रिकॉर्ड हाई पे चल रहे हैं, एप्टोस हाई लगा रहा है, ऊंचाइयों को छू रहा है नेटवर्क, उसी तरह इथीरियम लेयर टू की अगर हम बात करें, scaling ecosystem set a new record of 12.42 million daily transaction on 12 अगस्त। तो इथीरियम का लेयर टू स्केलिंग इकोसिस्टम भी अपने नए रिकॉर्ड यहाँ पे सेट करता हुआ इस टाइम। नेक्स्ट अपडेट है floki inu को लेके। The Premier League is headed to Valhalla with Floki. तो फ्लॉकी की जो गेम है उसको लेके कुछ अनाउंसमेंट किया और फिर से एक कैंपेन यहाँ पे जो है आ, किसके साथ अगर हम देखें, Valhalla will be showcase on major network and streaming platform like like Sky Sports, NBC Sports and Amazon Prime, reaching diverse audience including gamers and crypto lovers. तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है। Amazon Prime की अगर हम बात करें, वहाँ पे भी अब floki inu दिखने वाला है और एक कैंपेन की अनाउंसमेंट की और this campaign position Valhalla alongside global brands, enhancing its credibility and visibility in both the gaming and cryptocurrency market. तो ये अनाउंसमेंट है Valhalla powered by Floki to debut in the English Premier League in 190 countries, broadcast to 712 million household और 3.2 बिलियन ऑडियंस। तो बहुत बड़ा टारगेट यहाँ पे इस बार हिट करने जा रहा है floki inu, तीन बिलियन लोगों की नज़र में, ठीक है। 2024-25 सीज़न, बहुत बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पे कर दी floki inu ने, तो थोड़ा सा फ्लॉकी पे नज़र रखिए। तो कल आपने देखा होगा ATH को गेनर लिस्ट में, और साउथ कोरिया की एक्सचेंज है जिसका नाम है अपबिट, और अपबिट ने क्या किया है, एथीर यानी ATH को अपनी मार्केट प्लेस पे लेके आया, लिस्टिंग किया है। तो साउथ कोरिया की एक्सचेंज अपबिट के ऊपर लिस्ट हो गया ATH coin. तो अगर हम गेनर लिस्ट की बात करें तो आज बनाना कहीं ना कहीं आज फिर से अच्छा खासा जंप कर रहा है। इस टाइम पे काफ़ी अच्छा खासा वॉल्यूम आता हुआ बनाना में 45 डॉलर के आप लेवल देख रहे हो इस टाइम पे, और ये ये जो आप लेवल देख रहे हो ये 24 आवर का न्यू हाई है बनाना का, 27% ऊपर चल रहा है और कल से ही पंप कर रहा है। अगर मैं थोड़ा यहाँ पे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे चलें या 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलें तो आप देख सकते हो 35, 34 डॉलर के जो लेवल थे वहाँ से इसका प्राइस आज 45 डॉलर तक आ चुका है। और जिस तेज़ी से प्राइस बढ़ रहा है उम्मीद है कि 50-60 डॉलर बनाना दिखा सकता है, क्योंकि पिछले कई हफ्ते, 3-4 हफ्ते से प्राइस कंटिन्यू गिरा है बनाना का। यूएस के बड़े बड़े बैंक bitcoin और bitcoin ईटीएफ में उनका पैसा, ठीक है, और Goldman Sachs hold over 400 million dollar in bitcoin ETF. तो ये रिवील किया यहाँ पे गोल्डमैन सैक ने। The investment bank says it own over 400 million dollar in bitcoin ETF. 400 million dollar का bitcoin ईटीएफ का स्टॉक गोल्डमैन सैक के पास है।
जब भी कोई coin, bitcoin, crypto market consolidation period के अंदर होता है, मतलब आप देखो पिछले पाँच छः महीने से मार्केट क्या हो रहा है, कंसोलिडेट हो रहा है, ठीक है। सत्तर पे जाते हैं फिर नीचे आते हैं, सत्तर से पचास की रेंज में ही bitcoin घुमा है पिछले पाँच छः महीने के अंदर, है ना। तो जब कंसोलिडेशन ब्रेक होता है ना, जब ब्रेकआउट होता है और पूरी पावर के साथ होता है, फिर एक बड़ा जंप आता है। तो कुछ xrp को लेके भी कुछ इस तरह का सिनेरियो दिख रहा है। और ये कंसोलिडेशन कोई दो महीने का, चार महीने, छः महीने का नहीं, ये सात साल का है। बहुत बड़ा कंसोलिडेशन पीरियड। जब बड़े कंसोलिडेशन टाइम टूटते हैं तो फिर पंप और जंप भी बड़े आते हैं। तो XRP near massive breakout, analyst क्या प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि दो दो सौ साठ डॉलर तक xrp का प्राइस जा सकता है। लेकिन क्या ये सच में पॉसिबल है? 263 डॉलर अगर इस लेवल से, क्योंकि आज 0.56 की रेंज में xrp है, तो अगर xrp ने ये वाले प्राइस के दर्शन करा दिए ना, तो मुझे नहीं लगता कि xrp में जितने कम से कम भी इन्वेस्टमेंट है वो भी करोड़पति बन जाएंगे, अच्छा रिटर्न उनको मिल जाएगा। भैया दो दो सौ तिरसठ डॉलर बहुत बड़ा और बहुत ह्यूज नंबर है, क्योंकि आज की डेट में xrp चलता है कितने पे, चालीस पचास की रेंज में चलता है, ठीक है। और दो सौ तिरसठ डॉलर की अगर मैं बात करूं, बीस इक्कीस हज़ार रुपये ये प्राइस होता है। मतलब आज एक रुपये, एक डॉलर का भी नहीं है, आज पचास रुपये का अराउंड चलता है इसका प्राइस, और पचास रुपये से बीस इक्कीस हज़ार पे जाना प्राइस, वो आपको कहीं ना कहीं बहुत बढ़िया रिटर्न देगा। लेकिन क्या ये पॉसिबल है या नहीं है? क्या कंसोलिडेशन ब्रेक होगा तो इतना बड़ा प्राइस हिट होगा या नहीं होगा, ये सिर्फ टाइम बता सकता है। लास्ट एंड फाइनल में बात करेंगे मी लेडी मीम कॉइन, जिसको आप लेडीज़ बोल सकते हो, a self organise meme meme coin और अ ड्रिप करेंसी। तो यहाँ पे कुछ एक यूनिवर्सिटी crypto डॉट कॉम की, जिसके अंदर मी लेडी मीम कॉइन के बारे में आपको बताया जा रहा है, ठीक है। और क्या ये जो बताना हो रहा है crypto डॉट कॉम से, क्या crypto dot com me lady meme coin को अपने प्लेटफॉर्म पर लिस्ट करने वाला है या already listed? I think already तो लिस्टेड नहीं है, लेकिन अगर लिस्टिंग का कुछ सिनेरियो दिख रहा है तो डेफिनेटली बहुत अच्छी बात रहेगी, क्योंकि crypto डॉट कॉम पे मी लेडी का आना कहीं ना कहीं और भी एक्सचेंजेस के दरवाजे खोल देगा, ठीक है। ये है meme crypto, me lady meme coin के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट्स आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।